दोस्तों नमस्कार मैं डॉक्टर वेड़ुदर रोतिया आप सभीका लाउ ओर्डर एंड सिविल राइट्स में स्वागत है अभिनेंदन हैं यदि आपसे एक प्रश्न पुछा जाएं कि भारत में ऐसा कोई विनिवर्शिटी कॉलेज या इनिस्टिटूट है जहां पर एड विस्विद्याले में इनिस्टिट में एडमिशन हो जाने के बाद ये पक्का हो जाए कि आपको नौकरी मिलेगा ही जी हां भारत में एक ऐसा इनिवर्शिटी होने जा रहा है जहां पर छात्रों को देगी नौकरी की गारांटी और सरकार ने भी इसके लिए अध्यादेश जारी कर दिया है और आने वाले विदानसवा सत्र में दिल के रुप में प्रस्तूत किया जाएगा यानि कि देश में एक ऐसा इनिवर्शिटी होने जा रहा है जहां पर हर छात्र को देगी नौकरी की गारांटी जी हां जी ये समाचार आपको पढ़ना चाहिए ये जरूर समाचार है दोस्तों एक ऐसा इनिवर्शिटी जहां पढ़ने वाले छात्रों को नौकरी की गारांटी देगी ये जाब ओरियंटेड इनिवर्शिटी होगी ये बात दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल में कही है उन्होंने बताया कि दिल्ली में कौसल और उ मुख्यमंत्री है उन्होंने बताया कि ब्राजिल और फिंलेंड में कई देश के कौसल केंद्रों के सरविछण के बाद इस विस्विद्याले की रूप रेखा तयार की गई है यानि कि आपको जानकारी होना चाहिए फिंलेंड और ब्राजिल एक ऐसा देश है जहां पर ऐस भी विस्विद्याले हैं एडमिसन लेने के बार आपको हर हालत में नौकरी मिलेगी यहाँ पर यह मुख्यधारा ब्यावसाइक सिच्छा के बीच की खाली जगह को भरने के काम करेगी दोस्तों यह है इनिवर्सिटी का नाम जो औरियंटेड इनिवर्सिटी होगी भी के आओधी के लिए संचालित किये जाएंगी यहाँ पढ़ने वाले छात्रों को नौकरी की गारंटी रहेगी विस्विद्याले में करीब 50,000 छात्रों को पढ़ने की छमता देगी साथ ही अन्य देशों उद्यगों कमपनियों के साथ मिलकर आपची सहयोग का आदान प अगर कोई कमपनी किसी छात्र को नौकरी के लिए चूनती है तो उस छात्र को कमपनी की जवरत के अनुसार पर सिछल दिया जाएगा ध्यान दीजेगा कहां बनेगा यह विस्विद्याले इस नए विस्विद्याले का केंपस दिल्ली में ही होगा इसका मुक्याले दिल्ली के ओखला में बनाये जाएगा जहां अभी दिल्ली स्कूल आप टूल इंजिनिरिंग है तीक है जहां पर अभी दिल्ली स्कूल आप टूल इंजिनिरिंग है ओखला में वहां पर इसके मुख्याले होंगे भी सविध्याले खोला जाएगा छात्र यहां दसवी बारियों और इ इसना तक के बाद, यानि कि हर लोगों के लिए कुछ न कुछ समाधान हाया नोकरी की गारंटिक है, कब से सुरू हो गई ये विस्थविद्धाले, इस विस्थविद्धाले के लिए बनाई योजना को केबिनेट से मंजुरी मिल चुकी है, मुक्यमंत्री केजरिवाल बताया सरकार उपराजपाल के अनुमती लेकर बिदान सबा में इसके लिए बिधायक लाएगी, और उन्होंने कहा है कि उम्मिद जताया है कि उपराजपाल के अनुमती और बिधायक को बिदान सबा में मंजुर मिलने के एक साल के अंदर ही ये विस्थविद्धाले सुरू हो जा है विस्विद्धाले जो oriented विस्विद्धाले के नाम से जाना जाएगा जहापर कॉसल सिच्छा दिया जाएगा आपको हम बता दे अभी वतमान में ITI पोल्टेक्निक और बैसी कॉसल संस्थानों को इस विस्विद्धाले के साथ में जोड़ा जाएगा यह कह रहा है आइटियाई, पॉल्टेक्निक और बैसिक कोशल संस्थानों को इस विस्दले से जुड़ा जाएगा दिल्ली में अभी 12 सरकारी वो सरकारी साहता प्राप्त तक्निकी संस्थान है प्राप्त प्रापinger झाल झाल